हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल INVESTMENT ka bazar पर। दोस्तों 15 अगस्त का आज दिन है, आप सभी को इंडिपेंडेंस डे की हार्दिक शुभकामनाएँ। कल दोस्तों SBFC ipo आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। दोनों व्यू आपको बताऊंगा, लॉन्ग टर्म में बाय करना चाहिए या शॉर्ट टर्म में सेल करना चाहिए, इन क्या करंट ग्रे मार्केट है, सब पर इस वीडियो के अंदर चर्चा करेंगे। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके लाइक करके जरूर रखें। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर SBFC कंपनी के बारे में जानें तो मेनली कंपनी की शुरुआत 2008 में हुई थी, जहां पर कंपनी नॉन बैंकिंग फाइनेंस का काम करती हुई देखने को मिलती है, जहां पर कंपनी का जो मेनली कस्टमर बेस है वो स्मॉल बिजनेसमैन से, एंटरप्रेन्योर्स है, एम्प्लॉयड पर्सन है, salaried and working class individuals है। तो काफ़ी अच्छी नीश के अंदर कंपनी का कामकाज है। एंड अगर यहाँ पर कंपनी के फाइनेंशियल्स की बात करें तो ये दोस्तों कंपनी का प्रॉफिट है। एंड यहाँ पर आप रेवेन्यू देखिए दोस्तों, प्रॉफिट में आप यहाँ पर देख सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर इंक्रीमेंट है। कंपनी की नेटवर्थ भी दोस्तों हर क्वार्टर में बढ़ती हुई देखने को मिली है। एंड रेवेन्यू भी अगर आप देखेंगे तो हर क्वार्टर में कंपनी का बढ़ता हुआ देखने को मिला है। तो शानदार दोस्तों कंपनी का कामकाज है, इसमें नो डाउट कोई आप कह सकते हैं दोहराई नहीं है। एंड यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आईपीओ आया था, उसके बाद ऑलमोस्ट 13 ब्रोकर्स ने अप्लाई की सलाह दी थी। एक भी ब्रोकर ऐसा नहीं है जिन्होंने न्यूट्रल एंड अवॉइड की सलाह दी। तो डेफिनेटली यहाँ पर अच्छे खासे आपको लिस्टिंग होने की उम्मीद है और प्लस लॉन्ग टर्म में भी यहाँ पर अच्छा खासा व्यू बनता हुआ देखने को मिल रहा है, क्योंकि फाइनेंशियल्स कंपनी के जो है वो काफ़ी अच्छे नजर आते हुए देखने को मिल रहे हैं। प्लस यहाँ पर आप देखिए क्यू आई बीज ने 200 गुना इस आईपीओ को भरा था। क्यू आई बीज मतलब क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा दोस्तों बढ़ते हुए देखने को मिला। और जब भी क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिलते हैं, that means company के फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे आते हुए देखने को मिले और काफ़ी अच्छे वैल्यूएशंस पर कंपनी अपना आईपीओ लाती हुई देखने को मिली है। एंड फ्रेंड्स अब अगर आगे बात करें तो होप सो आपके अकाउंट्स में, आपके कंसोल्स में शेयर्स आ चुके होंगे। इवन काफ़ी सारे लोगों के तो पोर्टफोलियोज में भी शो हो रहे हैं, बट अगर आपके अभी तक भी पोर्टफोलियोज में शेयर शो नहीं हो रहे तो घबराइएगा नहीं, कल सुबह 9 बजे तक डेफिनेटली आपके पोर्टफोलियोज में शो हो जाएंगे शेयर्स। एंड डेफिनेटली कल 10 बजे आईपीओ आपको लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। मगर अपन बात करें फॉरेन मार्केट्स की तो अभी फॉरेन मार्केट्स में डेफिनेटली काफ़ी अच्छी बढ़त है, तो होप सो इस बढ़त का फायदा जो है SBFC को मिलता हुआ देखने को मिले। एंड अब ग्रे मार्केट्स की बात करते हैं। सबसे पहली वेबसाइट है चित्तौड़गढ़ डॉट कॉम, यहाँ पर छब्बीस रुपये ग्रे मार्केट है। सेकंड वेबसाइट है चाणक्य डॉट कॉम और यहाँ पर दोस्तों twenty two to twenty three rupees grey market है। यहाँ पर अपडेशन जो है मुझे लगता है नहीं होता हुआ देखने को मिला है, क्योंकि मैंने काफ़ी सारी वेबसाइट एनालाइज की। जैसे ये सेकंड वेबसाइट हुई, यहाँ पर twenty two twenty three grey market है। थर्ड वेबसाइट है आईपीओ वॉच की वेबसाइट, यहाँ पर तीस रुपये ग्रे मार्केट है। एंड लास्ट एंड फाइनल अपने पास वेबसाइट है आईपीओ सेंट्रल की, यहाँ पर अट्ठाईस रुपये ग्रे मार्केट है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों ग्रे मार्केट इसके बीच में रहती हुई देखने को मिल रही है। एंड अब अगर बात करें यहाँ पर लिस्टिंग डे strategy की, तो कहीं ना कहीं दोस्तों सत्ताईस रुपये के आसपास जो है ग्रे मार्केट रह सकती है। एंड मुझे लगता है कि एटी फोर रुपीज़ के आसपास जो है ये आपको आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। और अगर मार्केट के सेंटिमेंट्स अच्छे हुए, निफ्टी अच्छा कामकाज करा, तो डेफिनेटली इससे भी ऊपर आपको ये आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिल सकता है। एंड जो लिस्टिंग की प्राइस होगी, जो बाइंग प्राइस होगी, अगर आपको खरीदारी करनी है तो दोस्तों मेरी यही सलाह है सेवेंटी एट से एटी टू का एक रेंज होगा, वो एक परफेक्ट रेंज होगा।
इस रेंज के अंदर आप बाय करिए और पाँच परसेंट का डेफिनेटली आप स्टॉप लॉस रखिए इस काउंटर के अंदर। एंड लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप बाय करना चाहते हैं तो डेफिनेटली लॉन्ग टर्म के लिए आप इस काउंटर को होल्ड करके चल सकते हैं। अब अगर बात करें प्रॉफिट पर लॉट की तो टू सिक्सटी रुपीज़ का, टू सिक्सटी शेयर्स का लॉट है एंड सत्ताईस रुपये की ग्रे मार्केट को अगर अपन एवरेज करें तो लगभग दोस्तों सात हज़ार दो, सात हज़ार बीस रुपये का मुनाफा आपको पर लॉट पर होता हुआ देखने को मिलेगा। एंड डेफिनेटली अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से सलाह लेकर इस स्टॉक में आप खरीदारी या बिकवाली कर सकते हैं। Thank you watching this video.